परियोजनों के साथ साथ यहां पे चुनावी सभा को भी संबोदित करने हैं पबलिक रैली को आपको लगता है कि अब शुरुवात हो चुकी है चुनाओं की विदान सभा कभी चुनाओं परदान मंत्री जी पिछले सेप्टेमर 22 को उडिसा आये थे पिछले डिसेंबर 24 को उडिसा आये थे काल भी यहां आएंगे फिर 15 तरिकों भी उडिसा आएंगे भारतिया जनता पार्टी की नीती में रणनीती में उडिसा एक प्रमुक्स्तान है इस बार उडिसा में लाब दैक होगा और आपको लगता है जो ट्राइबल बेल्ट है उसके लिए विकास की जो रफ्तार है वो तेज होगी क्योंकि 100 साल के बाद एक पैसेंजर ट्रेन की भी शुरुआत हो थी निश्चित रूप में ये दूसरी पासिंजर ट्रेन होगा इस जिले को राजा की समय में रेल पट्री आई थी उसको न्यारव गोज से ब्रॉड गोज अटेल जी की समय में ही हुई थी फिर आज मूदी जी की सरकार मईरूहन जिले को उत्तर ओडिसा को रेल की विकास में पास्पोर्ट शेवा केंद्र खुलवाने में लपीजी पाइपलाइन लगवाने में यहां की परियाटन को महत्तो देने में सारे मामलों में साड़े चार हजार कोर्ड रुपया की कारेकरम की काल शिलानयास या लोकारपन होने वाला है मौरुवंच हम लोगों की उडिसा की संस्कृति के एक प्रमुखस्तान है जुएल बावु की विभाग यहां उडिसा में 90 से जादा एकलब्य विद्याले का भी संक्सन किया है आधीबासी हमारी आजेंडा में प्रमुखस्तान पे है इस विकास की उस सब में काल पधान मं मंत्री मौरुवंच जिला पहुंचेंगे उत्ता रोडिसा में एक बहुत भारी माहोल है प्रदान मंत्री जी की स्वागत करने के लिए